Welcome to our channel Fantasy Fortune National Stadium में अभी तक यहाँ पर 6 Monday Matches खेले गई हैं तीन बैटिंग 1st ने जीते हैं तीन बैटिंग 2nd ने जीते हैं और जो एवरेज फर्स टिरिंग का स्कोर रहता है वो 277 का रहता है और दोनों टीम्स जो हैं वो काफी स्टॉंग है तो मुझे लगता है यह मैच जो है 300 रन वाला हमें देखने को मिल सकता है इस मैच में और यहाँ पर जो है स्पिनर्स भी थोड़ा बहुत गेम में आ सकते हैं इस मैच में लेकिन आप फिर भी बैटिंग कंडिशन स्प्रिया हैं वो काफी अच्छी इस मैच में हो सकती है अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाईएगा यह हमारा टेलीग्राम चैनल है फैंटेसी फॉर्चून के नाम से है लिंक डिस्क्रिप्शन है मिल जाएगा साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन है पिन कर दूगा उसी के थूरू जुड़िएगा सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल काफी सारे हैं हमारी नाम के और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीचेगा जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी अगर हम बात करें दोनों टीम्स की तो इंडिया की तरफ से यापर श्रेय सायर जो है वो रूल डाउट हो गए है सीधा मतलब बनता है कि सूर्या कुमार आपको खेलते हैं नजर आने चाहिए तो यहाँ पर रोईशर्मा उपन करेंगे शुबमान गिल के साथ रोईशर्मा ने कंफर्म कर दिया है कि इशान किशन जो हो मिडिल ओर्डरें बैटिंग करेंगे हाँ अब क्योंकि श्रेय सायर जा चुके है तो हो सकता है कि इशान किशन को सेकंड डाउन पर मौका मिल जा और सूर्या को नीचे कर दिया जाए यह एक पॉसिबिल्टी मनती है हार्दिक पांडिया इशान किशन है सूर्य कुमार है वशिंग्टन सुंदर ठाकूर या फिर शामी में से कोई यह खेल सकता है तीम जो है रेस्ट देना जाए किसी फास्ट बोलर को तो खेल जाएंगे यहाँ पर शारदूर ठाकूर अदवाई शामी, उम्रान और यहाँ पर सिराज जी कंटीनियू करेंगे और कुल दी प्यादब भी आपको खेलतों में नजर आने चाहिए अगर हम बात करें न्यूजिलेंड की तो न्यूजिलेंड की तरफ से फिनेलन ओपन करेंगे यहाँ पर डिवाउन कॉनवे के साथ वन डाउन जो है हेंडरी निकॉलस आने चाहिए फिर यहाँ पर टॉम नेथम है डेरल मिचल है, फिलिप्स है ब्रेस्वेल है, सैटनर है यहाँ डग ब्रेस्वेल को कल खिलाया जा सकता है इफ सोडी है और लॉकी फर्गुसन यह जो है प्लेंग 11 हो सकती है न्यूजिलेंड की तरफ अब बात करनेते हैं फ्री के ववे में कैसे आप जो है कमेंट करके विन कर सकते हैं, सो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने डाउनलोड कर लेनी है एक्सचेंड 22 एप, अगर आपके पास यह आप नहीं है, तो आपके पास यह आप होनी चाहिए, क्योंकि बहुत ही कमाल की अप है आपने लिंक इसका मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा फोर्चून रेफर कोड है, फोर्ट यह ज़रूर यूज कर लेना क्योंकि यह यूज करते हो, आप रेफर कोड सो अगर आप KYC कम्प्लीट कर लोगे तो आपको 100 रुपे मिल जाएंगे, जो आपके deposit section में आ जाएंगे, आप उससे ही खेलना start जो है, वो कर सकते है यहाँ पर करना क्या है, आपने कि आपने बताना है कि कौन इस match में, यानि कि जो match है, इंडिया और न्यूजिलेंड का सबसे जादा points कौन सा player देगा यहाँ पर, और कितने points यहाँ पर वो देने वाला है, आपने यह comment करके बताना है, exchange 22 पे simple सा होता है, कि जो player आपको सही लगता है, कि वो run करेगा, उसे आप buy कर लो जो लगता है, कि यार वो अच्छा नहीं करेगा उसे आप sell कर दो, opponent का कोई जंजट नहीं है, और multi bagger में भी काफी अच्छा return आपको मिल जाता है, तो आपने comment करना है, FN, इसी format में comment करना, यार, बहुत सारी लोग जो है न, वो अपना fantasy name in लिखते हैं उसके बिना आपको पता नहीं चलता है, कि कौन से account में जो है, वो transfer होने है पैसे, तो आपको FN, जो भी आपका fantasy name है, exchange 22 पे वो comment कर देना है, सपोज आपको लगता है, विराट को ली, देंगे 100 points तो आपने लिखना है, विराट को ली 100 points यह नहीं करना, कि 100 plus लिख दो यह नहीं करना, कि 100 से 120 दे दो, आपने exact बताना है ठीक है, और आपने use करना है hashtag fantasy fortune, तो आपने इस format में comment कर देना है अब यह ज़रूरी नहीं है, कि यार बहुत साइड लोग कहते हैं, कि exact points बताने हैं, तो बड़ा tough है, भाई, ऐसा है कि अगर किसी ने exact points नहीं भी बताए, बहुत बार ऐसा हुआ है, कि किसी ने वो player guessing नहीं किया, कि सबसे ज़्यादा points कौन देगा, तब भी 5 winner announce होंगे, तो जो सबसे close होगा, जो answer के, वो मानने जाएंगे, तो 5 winner announce होएंगे, ही होएंगे, तो 5 winners को क्या मिलेगा, हर किसी को मिलेगे 200-200 रुपे, उनके exchange 22 के deposit section में, जिससे आप खेल कर जो है, आप अराम से win करके withdraw कर सकते हैं, और आपने जो है, edited comments जो है, वो माने नहीं जाएंगे, अगर tie ही होता है, तो जिसका comment जो है, पहले आता है, उसका comment है, वो माना जाएगा, ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं, इंडिया की तरस्य, तो इंडिया की तरस्य, ओपन करेंगे, रोई शर्मा, यहाँ पर शुबमान गिल के साथ, अब जो है, रोई रोई शर्मा रिसेंट सीरीज अच्छी रही है, तो एक आपके लिए safe pick बन जाती है, small league में, अगर हम head to head में बात करें, तो 24 मैच में 703 रन है, 33 के उसत से, लेकिन venue पर कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, दो मैच में 38 रन है, बट एक safe खिलाड़ी, अगर आप रिस्क नहीं लेना चाते हैं, तो आप रोई शर्मा को अपनी टीम में consider कर सकते हैं, शुब्मान के लिए important बन जाते हैं, क्योंकि काफी अच्छी जो है इनकी series रही थी, यहाँ पर अभी डिसेंटली जो शील लंका के अगें series हुई है और आपके लिए एक अच्छी pick रहेगी क्योंकि यह बड़ इनिंग्स खेल लेता है, T20 में रिस्की खिलाड़ी रहता है, लेकिन वन डे में क्योंकि टाइम बहुत है और यह खिलाड़ी ऐसा है, जो टाइम लेकर खेलता है, तो यह बड़ इनिंग्स खेल सूर्य कुमार यादव, अब देखो जो लास्ट मैच जिसमें सूर्य कुमार को खिलाया गया था, क्योंकि अब उस मैच में श्रेयस अईयर थे, तो यहाँ पर सूर्य कुमार की बैटिंग ना बहुत नीचे हो गई थी, ठीक है न, लेकिन अगर यहाँ पर सूर्य कुमार नंबर टू पर मेंशन है, तो यह बहुत important है, ठीक है न, अगर यह मेंशन है कि बहुत करो यह जो है, थर्ड डाउन यह फोर्ड डाउन आ रहे हैं, तो फिर यह रिसकी प्रिक है, लेकिन अगर बैटिंग फर्स्ट करते हुए, सेकंड डाउन यह खिलाडी खेल रहा है, तो फिर ही आपकी टीम में होना चाहिए, क्योई काफी अच्छी form में सूर्य कुमार चल रहे है, इशान किशन है, इशान किशन आपको खेलते में नसर आएंगे, अब इस टाइम जो है न, विकेट कीपर में खोड चल रही है, काफी जादा कि कौन खेलेगा, कौन खेलेगा, तो हर विकेट कीपर जो भी जिसको भी मौका मिल रहा है, वो ट्राइ करेगा कि अपनी प्लेस्ट है, वो पक्की करी जाए, इशान किशन फॉर्म में है और अब बैटिंग फर्स्ट करते हुए, आप इनको अपनी टीम में रख सकते हैं चेजिंग में फिर भी इगनोर कर सकते हैं, बट बैटिंग फर्स्ट करते हुए, एक आपके लिए अच्छी पिक बन सकते हैं हारदिक पांडिया इंपॉर्टेंट रहते हैं, क्योंग कैसे न कैसे करके आपको पॉइंट दे देते हैं शीलंका का जो दोरा रहा था, मतलब जो ODI सिरीस थी, उसमें इतना कॉंट्रिबूशन नहीं दिया लेकिन यहाँ पर जो है, अच्छा कर सकते हैं, तो आपके लिए अच्छी पिक बन जाएगी small league में, head to head में देखें, 11 match में 11 wicket हैं और 192 run है लेकिन recent जो है, वो अच्छा रहा है, बट हाँ, कि अगर बात करें कि जो ODI में है उतना performance नहीं, क्योंकि ODI में wickets नहीं मिलें इनको और batting से भी उतना अच्छा performance नहीं है, क्योंकि chance ही कम मिला है तो यहाँ पर लेकिन New Zealand के against हम टक्कर का match है, वो expect कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए एक अच्छी pick बन जाएंगे Washington सुन्दर आपको खेलतों में नज़र आ जाएंगे, क्योंकि अक्सर पटेल जो है वो available नहीं है अगर बात करें, head to head में wicket नहीं मिला है इनको 3 match जो खेलें, 88 run है लेकिन जो है, सामने की team में लेफटी batsman है तो उनके सामने जो है इनका use अच्छा खासा हो सकता है और अगर आपको लग रहा है क्यार wickets गिरेंगे कि मतलब इनकी batting आ जाएगी क्योंकि bowling से जादा, क्योंकि bowling इनकी मौसलिये रहेगी 10 over 40 run देकर 1-2 wicket ले लिया लेकिन अगर इनकी आ जाती है batting वो batting में 40-50 run की पारी भी खेल जाते है तो अगर आपको लगता है कि सुन्दर की batting आ जाएगी तो तो आप इन्हें अपनी टीम में जरूर consider कर लेना मौहमद शमी अगर हम बात करें देखो fast bowler इंडिया की तरफ से सबसे अच्छा कौन कर रहा है recently जो सबसे अच्छा कर रहे है वो कर रहे है मौहमद सिराज तो मौहमद सिराज मेरे इसाब से एक पहली choice बन जाते हैं आपके लिए अब यहाँ पर उम्रान मलिक और मौहमद शमी आपको इन में से एक consider कर सकते हैं उम्रान मलिक जो है न वो थोड़े wicket taker बोल रहे है अगर आप जेके head to head में 3 में 3 wicket है लेकिन recently अच्छी कर रहे हैं और 2-3 wicket ले जाते हैं क्योंकि lower order में आके न अगर जो tail ender के सामने बोलिंग मिल जाती है महाँ पर यह wickets निकाल लेते हैं तो एक option यह आ जाता है otherwise अगर आप महाँ में शमी का देखें तो भाई head to head में शानदा रिकॉड 10 मैच में 21 wicket हैं ठीक है? venue पे भी एक मैच में 2 wicket है तो लगबद 2 wicket का इनका average आ रहा है तो आप अगर शाय हैं तो शमी को consider कर सकते हैं otherwise जो है उमरान मली का खेलते हैं तो ये भी अच्छा कर रहे हैं कुल्दीप यादब कुल्दीप यादब जो है अगर देखो चहल खेलते हुए नजर आए चहल से अच्छी form मेरे हिसाब से तयार कुल्दीप यादब है और आज की रेट में कुल्दीप को ही मौका मिलना चाहिए head to head में 6 match में 11 wicket ठीक है venue पे एक match में 2 wicket so कुल्दीप यादब यादब एक ऐसा खिलाड़ी है जो wickets निकाल सकता है तो कुल्दीप खेलते हैं तो मैं अपनी टीम में जरूर रखूँगा क्योंकि यह 3-4 wicket निकालने के भी शमता रखते हैं तो कुल्दीप यहाँ पर सिराज पहली choice हो जाएगी कुल्दीप उसके बाद यहाँ पर उमरान और फिर यहाँ पर शमी ठीक है बात करते हैं यहाँ पर important players की so यहाँ से important जो है अगर आप देखें यह क्या है T20 में तो क्योंकि यह 30-40 न बना देता है अब यह जब 30-40 न बनाएगा अगर वो T20 में अच्छा है तो जब वो 50 points हो जाते हैं वो काफी अच्छे हो जाते हैं ठीक है न लेकिन वंडे में अगर यह 30-40 points देता है और एक दो में flop होता है तो यह risk रहता है अब यह player जो है यह गुप्टिल की जगा खेल रहा है जो same role गुप्टिल का हुआ करता था वो फिन एलन का है लेकिन फिन एलन जो है बड़ी इनिंग ने खेल रहा है लेकिन लगातार जो है start यह मिल रहे है तो अगर यह मुझे ऐसा लगता है कि जब ऐसा होने लगता है कि लगातार start मिल रहा है एक बड़ी इनिंग न कहीं अ रही है इसमें talent है बड़ी इनिंग खेल सकता है तो अब problem यह है कि आरो बड़ इनिंग आएगी कब यह एक problem आजाती है तो उसकी वज़े से यह grand league के लिए बहुत अच्छी choice है grand league में आप इन्हें अपनी team में ज़रूर रखें captain wise captain भी try कर सकते है grand league में mega grand league अगर आप खेल रहे है small league में consider करना चाहे है बुरे पिकनी है क्योंकि 30-40 तो बना देते है mostly ठीक है ना तो अगर आप consider करना चाहते है risk होगा क्योंकि यह खिलाड़ी जो है वो responsibility के साथ नहीं खेलता है risk होगा लेकिन लिया जा सकता है क्योंकि player अच्छा है ठीक है Devon Conway important है Devon Conway अगर आप देखें head to head में 3 match में 62 रहन है लेकिन प्लेयर अच्छे है यह bird innings खेलते हैं अब क्योंकि Williamson नहीं है तो main खिलाड़ी जो है वो Devon Conway बन जाते हैं captain wise captain की भी small league में अच्छी choice बन जाएंगे Henry Nichols खेलते हैं तो यह surprise कर सकते है one down अगर batting करते हैं 12 match में 344 रहन है 49 का average है इंडिया के against और यह खिलाड़ी grand league में जरूर ट्राइ करना even small league में भी consider कर सकते हो क्योंकि यह खिलाड़ी tick कर खेलता है test लगाता है खेलता है regular और अगर one down पे मौका मिलता है तो Henry Nichols जो है वो एक अच्छी पारी खेल सकते है Darryl Mitchell है 3 match में ज़्यादा रनी है ठीक है 11 run है और जो है player अच्छे है but again वो यह बड़ी इनिंग्स बहुत ज़्यादा नहीं खेलते है कि start मिल जाता है लेकिन अगर आप try करना चाहते हो तो किया जा सकता है प्लस विकेट कीपिंग तो करी रहे है है ना तो भाई मेरे हिसाब से important है मैं इने अपने team में ज़रूर रखने वाला हूँ Phillips Phillips को जो है ignore करके चलते है 50-100 और बैटिंग भी आ जानी है bowling भी कर लेते है क्योंकि इंडियन कंडिशन में पूरे चांस इनके रहते है और तेज क्रिकेट खेलते है अगर 40-50 बोल भी विल गई तो 70-80 रन बनाने की शमता ही रखता है कि लाड़ी बात करते है आपर ब्रेस वेल की ब्रेस वेल important है क्योंकि ये बैटिंग बहुत अच्छी करते है अपने 10-0 भी पूरे करेंगे और क्योंकि ये बैटिंग अच्छी कर रहे हैं लगाता है 10-0 कर रहे हैं तो small league में captain wise captain भी आप कर सकते हो Mitchell Santner है similar role है लेकिन बैटिंग जाद अच्छी जो है वो ब्रेस वेल करते हैं और जो एक उपर भी आते हैं बैटिंग करने वो ब्रेस वेल भी आते हैं लेकिन सैटनर भी अच्छी पिक है आप दोनों को अपनी small league team में consider कर सकते हो क्योंकि दददस over करेंगे ठीक है अगर एक wicket भी ले जाएं और 20 run भी बना दे हैं तो भी ये लगबगा आपको 55 point दे देंगे तो ये दोनों खिलाड़ी जो है अच्छे हैं और दोनों ही important रहते हैं duck brace well है खेल सकते हैं कल का match अच्छे all rounder है लेकिन head to head में 4 match में 2 wicket हैं खेलते हैं तो grand league में try कर सकते हो soddy है, soddy की बात करें head to head में 6 match में 6 wicket bowler अच्छे हैं, Indian condition में अच्छा कर सकते हैं लेकिन Indians जो है, वो खेल जाते हैं spinner को ठीक ठाक, तो मैं इनसे पहले जो है, अगर bowling पहले आती है तो मैं Loki Ferguson को अपनी टीम में रखना चाहूंगा 7 match में 8 wicket हैं, लेकिन अगर पहले bowling आती है, फिर death में bowling करेंगे यह, तो मैं इनको अपनी टीम में रखना बात करता है, important खिलाड़ी की तो यहाँ पर Conway, Latham है, Braceville, Santner और Loki Ferguson आप यहाँ पर small league captain wise captain की बात करें, तो Virat Kohli, Devon Conway, Shubman Gill और Braceville, आप इन में से captain wise captain कर सकते हैं Grand League में Latham अच्छी option है, batting first यहाँ पर Finn Allen और Rohit Sharma यह वो दो खिलाड़ी है, जो high risk वाले जो है, specially Finn Allen जो है वो काफी high risk और high reward वाला प्लेयर है, 14 person in का भी selection है मौमस सिराज इस तरीके से bowling कर रहे हैं, आप उनको भी grand league में captain wise captain try कर सकते हैं चलिए create करते हैं अपनी small league और grand league की teams विगट गिविंग section में 3 option आ जाते हैं लेथम है, किशन है, फेबियन एलन है मैंने यहाँ पर लेथम को लिया है इशान किशन को batting first करते वे try कर सकते हैं फेबियन एलन रिस्की खिलाड़ी है जिसको risk लेना है, वो बिलकुल ले सकता है क्योंकि opening करते हैं और ताबर तोड़ ही खेलते हैं 20-30 में तो आपको बना कर दे ही सकते हैं यहाँ पर बात करते हैं betting section में विराट कोली, शुबमान गेल, डिवान कॉन वे तीनों ही काफी important है रोई शर्मा, ठीक है, important रहते हैं तो रोई शर्मा एक पिका जाती है यहाँ पर Glenn Phillips को आप try कर सकते हैं सूर्य कुमार यादव अगर second down खेल रहे हैं यहाँ पर Henry Nichols का selection जो है 3% है, one down batting करते हैं तो आप इनको try कर सकते हैं अभी के लिए यहाँ पर all rounder section में चलते हैं इने ब्रेस्वेल को लिया है, पांडिया को लिया है और यहाँ पर जो है, मैंने अपनी टीम में सैटनर को लिया हुआ है ठीक है, Washington सुन्दर, interesting pick है try कर सकते हैं bowling section में बात करें Ferguson, Siraj, Kuldeep, यादव, यह तीनों हैं अब एक खिलाड़ी लेना है अगर उम्रान मलिक खेलते हैं तो उम्रान मलिक, मौम्मश्यमी, अदवाइज, यहाँ पर रोईश शर्मा भी option है तो रोईश शर्मा के साथ भी आप जा सकते हैं मैंने अभी के लिए क्या किया है, उम्रान मलिक को लिया है सो भी बन जाती है हमारी small league की टीम इसमें एक से दो change हो सकते हैं क्योंकि रोईश शर्मा को लेना या नहीं वो toss के बाद हम decide करेंगे ठीक है और कोई अगर differential खिलाडी लेने है तो वो भी toss के बाद decide करेंगे तो final team आपको telegram पर मिल जाएगी जिसका link description में है, उसी के तुरू चुड़ना है captain vice captain की बात करें विराट को captain किया है यहाँ पर konway और brace well में से सोच रहा हूँ vice captain का, swabby के लिए मैंने brace well को यहाँ पर किया है, तो यह बन जाती है हमारी small league की team बात करते है grand league teams की तो दो teams create करी है team number one की बात करें इसमें हमने Fabian Allen को भी यहाँ पर Fabian कहे रहा हूँ यहाँ पर Finn Allen को हमने रखा हुआ है और यहाँ पर शुच्च मान गिल को captain किया है, vice captain मैंने brace well को किया हुआ है यहाँ पर अगर हम बात करें team 2 की team 2 में हमने क्या किया, biraart को captain किया है, hardic को vice captain किया है एक unique kombination मनाया है कि तीनों विकेट कीपर हैं, तीनों, क्योंकि टैलेंट तीनों में है, तीनों अच्छा गर सकते हैं, तीनों को एक ही टीम में रखा है, कैप्टन वाइस कैप्टन सेफ रखे हैं, सिर्फ विकेट कीपर में हल्का सा रिस्क हमने लिया है एक और ये team बन जाती है team to grand league की आप इसी तरीके से multiple teams create कर सकते हैं और किसी एक player को इस multiple teams में captain wise captain कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आई है तो पसंद आई है तो like करो, share करो comment करके बताओ कि कौन सा player सबसे जादा points देगा और कितने points देगा, जो winners होंगे उसे exchange 22 पे 5 winners जो है मैं announce कर दूँगा telegram पे so telegram पे जुड़ना ना भूलिएगा और youtube चैनल को subscribe करके bell icon दबा दीजिए जैसे वीडियो आएगी आपको notification मिल जाएगी all the best guys